वेल्कम टू मैं चैनल मेरा नौव विक्रम है और जैसे कि आज आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ Redmi Note 5 Pro का बूट लोडर कैसे अंलोक करें यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कि मैं भी लेटेस्ट अब्डिप्टे हूँ जो की Android 9 Pie के उपर बेस्ट है यहाँ पे 5 अगस्ट का आपको सिकुरिटी पैश मिल जाता है और जो MIUI वेशन मिलता है 10.3.2.0 का आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है अभी जो है फोन का बूट और जो है लॉग का यहाँ पर मैं अल्रेडी लॉग कर चुका हूँ इसको अभी अनलोग करके बताऊंगा जैसे की सेम स्टेप यहाँ पर देख सकते हो जो की डिवाइस में यहाँ पर रिसेट कर चुका हूँ और आपको यहाँ पर फ्रेश डिवाइस के तरह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर देख सकते हो आपको यहाँ पर को ना जाये एहां पर और आपको यहां पर टाइप करना है उसके बाद जो है यहाँ पर आपको मेन बात याद रखना है जैसे कि यह मैं अनलॉक स्टेटर इसको आपको यहाँ पर चेक कर लेना है जैसे कि इस डिवाइस लॉक्ड है यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर आपको अकाउंट को आड़ कर लेना है यहाँ पर देख सकते हो मैं SIM card को अभी insert कर चुका हूँ यहाँ पे आपको network आने तक wait कर लेना है जैसे कि 4G यहाँ पे आ चुका है तो data view मैं on कर चुका हूँ आपको उसके बाद जो है आपको यहाँ पे account add कर लेना है यहाँ पे आप देख सकते हो तो preparing account यहाँ पे आप देख सकते हो successfully account जो है add हो चुका है जो phone का वर्पता यहाँ पे खतम हो चुका है आप यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे PC के अंदर आना है और next step जो है आपको यहाँ पे PC के अंदर follow कर लेना है तो आपको यहाँ पे phone को जो है फास्ट पूड में आ जोखा है उसके बाद आपको यहाँ पर PC से कनेक कर लेना है अपने फोन को यहाँ पर मैं आ चुका हूँ PC के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हो आपको फाइल डाउनलोड कर लेना है जैसे कि आपको यहाँ पर PC से के अंदर जो कि connected रहना होगा internet connections यहाँ पर देख सकते हो मैं अब भी connected हो internet से यहाँ पर देख सकते हो उसके बाद जो है आपको यहाँ पर कर लेना है जैसे कि phone number भी उसके कर सकते हो आप जो है यह मेई account का यूज भी कर सकते हो तो तो तीनों में से यहाँ पे एक का यूज कर सकते हो तो मैं अंहें पे phone number से लॉगvon करूंगा तो phone number आपका और उसके बाद आपको यहाँ पे type करना होगा password और एक बात याद रखना होगा जो आपने यहाँ पर MIID यूज़ क्या था यह Redmi Note 5 Pro में वही MIID से आपको यहाँ पर Login कर लेना होगा जैसी कि आप यहाँ पर देख सकते हो वही MIID में यहाँ पर Login कर चुका हूँ तो phone का data यहाँ पर fully erase हो जाएगा तो आपको यहाँ पर बार backup ले लेना होगा अपने data को अगर आपका SD card है इसके अंदर तो आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है SD card का data जो है safe रहेगा यहाँ पर देख सकते हो आपको कुछ यहाँ पर इंस्ट्रक्शन देता है जैसी कि आपको warn भी करता है आपका data यहाँ पर erase हो जाएगा तो आपको एक बार backup कर लेना है तो यहाँ पर देख सकते हो 100% पर आपको यहाँ पर यहाँ देख सकते हो 95 % हो चुका है जो फोन हैं अन्लॉक करते हो तो आपको यहाँ यहाँ पर जैसी कि आपको यहाँ टाइम बताएगा वो वेट टाइम तक आपको वेट कर लेना है उसके बाद आपको जो है सेम स्टेप फॉलो कर लेना है जैसी कि अपना लॉगिन इडी पासवर्ट दार लेना है उसके बाद आपको यहां पर अनलॉक हो जाएक आपका डिवैस का बूट लोडर तो बूट लो जो था यहाँ पर नीवली मेथेड़ है जैसे कि अब यहाँ पर डेट भी देख सकते हो 2019-2019 जो कि अभी मैं अक्टोबर में यहाँ पर रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो यहाँ पर यहाँ पर वीडियो बना के बता रहा हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो अगर आपक उनको भी दबाली जो इस स्टूडियो को लाइक कर लिजे तो फिलाल के लिए इस स्टूडियो में इतना ही देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद